Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आई हूँ। आप लोगों ने थंबनेल में भी देख लिया होगा और यहाँ देखकर भी अंदाज़ा हो ही गया होगा। और सच में बहुत मेहनत की है मैंने, दो मतलब घंटा दो घंटा लग गया मुझे इसको लिखने में, है ना। तो इसीलिए आप लोग सब ध्यान से इस टॉपिक को पढ़ना, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिर्फ ये नहीं कि आप लोगों के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपकी लाइफ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम किसी भी चीज़ की प्रोनाउंसिएशन को गलत करते हैं ना, है ना, जब हम ये कहते हैं प्रोनाउंसिएशन की बजाय जब हम ये कहते हैं कि प्रोनाउंसिएशन, वो इस टॉपिक की नॉलेज ना होने की वजह से ही हम कहते हैं। और हमारी गलती भी नहीं है, क्योंकि हमारे टीचर्स ने जब ए बी सी डी सिखाया था उसी वक्त हमें ये सिखाना चाहिए था, जो फोनेटिक आपकी जो ट्रांसक्रिप्शन होती है, ठीक है, फोनेटिक जो sounds होते हैं वो हमें उसी वक्त सिखाने चाहिए थे, पर उनकी भी गलती नहीं है क्योंकि उनके टीचर्स ने भी ये चीज़ जो है वो लैक, कहीं ना कहीं लैक की है, तो ये चेंज जो है वो चलती जा रही है, ठीक है। तो आज हम इसको करेंगे, वो तो भला हो रीट का कि आपके एग्जाम में दिया है इस चीज़ को, तो इसलिए इस टॉपिक को आज हम अच्छे से करेंगे। और मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि मैं इसमें परफेक्ट हूँ, क्योंकि मेरे लिए भी ये टॉपिक नया है जैसे कि आप लोगों के लिए है, पर मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोगों को समझा सकूँ, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको सभी को पता है कि हमारे इंग्लिश में जो है वो ट्वेंटी सिक्स लेटर्स होते हैं, ए टू जेड जो आपके होते हैं, ठीक है। उसमें हम अगर बात करें 26 लेटर्स को जिस तरीके से आप उच्चारण करते हैं, जो उनकी ध्वनियाँ निकलती हैं वो कितनी होती हैं, वो आपकी कितनी होती हैं, 44 होती हैं, ठीक है। कितनी होती है, 44 होती है, ठीक है। इसके अलावा इन 44 को आगे दो भागों में और बांटा जाता है, कैटेगराइज किया जाता है टू टाइप्स में। कौन कौन से, 20 आपके क्या होते हैं, वॉवल्स होते हैं, और 24 आपके क्या होते हैं, कॉन्सोनेंट होते हैं। यानी कि 20 आपके स्वर होते हैं अगर मैं हिंदी में कहूँ तो, और 24 आपके व्यंजन होते हैं, ठीक है। अब वॉवल्स को अगर फिर से कैटेगराइज किया जाए तो इसमें 12 का एक ग्रुप होता है सिंगल वॉवल्स का, यानी कि जिनमें सिंगल वॉवल की एक ध्वनि आती है आपके मुंह से जब उनको प्रोड्यूस किया जाता है, तो उनको हम कहते हैं मोनोफ्थोंग्स, ठीक है, मोनोफ्थोंग्स कहा जाता है। और 8 होते हैं उसमें ग्लाइडिंग वॉवल्स, उनको हम ग्लाइड्स भी कहते हैं, डबल वॉवल साउंड भी कहते हैं, और उनको हम डिप्थोंग्स भी कहते हैं। डाई का मतलब क्या होता है, डी आई, डाई मतलब दो, जिनमें से दो वॉवल्स की ध्वनि निकलती है, जैसे कि सॉइल, ओ और आई, दो की इसमें साउंड निकलती है, दो की जो साउंड होती है वॉवल्स की वो ग्लाइड करके निकलता है, मतलब ठीक है, एक साथ निकलेगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि दो वॉवल यहाँ पे इकट्ठे किए गए हैं, ठीक है। सॉइल हो गया, ऑयल हो गया, इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गए आपके डिप्थोंग्स। तो आज हम जो है, आपको ये तो सबको पता है कि ए बी सी डी के ख ग घ आप लोगों को सबको पता है। हम लोग ये देखेंगे कि इनको किस तरीके से प्रोनाउंस किया जाता है, और दूसरा हम ये देखेंगे कि इनका फोनेटिक जो ट्रांसक्रिप्शन होता है, आईपीए जो आप देखते होंगे कि इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फ़ाबेट, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग क्या ट्रांसक्रिप्शन होती है इनकी। जब भी आप कोई डिक्शनरी खोलेंगे ना, आप हमेशा ध्यान रखना जब भी आप किसी वर्ड का मीनिंग देखेंगे तो आपको हमेशा ना इस तरीके से स्लैश में वहाँ पे कुछ लिखा हुआ मिलेगा। और आप हम लोग हमेशा से ये सोचते थे कि ये क्या मतलब उर्दू लिख रखी है, वो क्या होता है, वो उस वर्ड का phonetic transcription होता है। एक चीज़ और बताती हूँ आपको, जब भी ये ट्रिक मैं बाद में बताऊंगी, ठीक है। चलो ये वाला हो गया आपका। तो इस तरीके से आपका उस वर्ड को किस तरीके से प्रोनाउंस किया जाएगा वो आपका phonetic transcription होता है। तो देखिए ये कुछ ऐसे हैं जो आपको पता है, ठीक है, स्टार्टिंग से आपको पता है और ये बहुत ही सिंपल है। जैसे लिखे जाते हैं, जैसे बोले जाते हैं, वैसे ही इनका phonetic transcription होगा। जैसे कि क है आपका, तो क को हम के से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ग है तो जी से रिप्रेजेंट करते हैं, पी है तो प से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब प से पी से रिप्रेजेंट करते हैं। फ, फ है अगर एफ है तो आप इसको फ को एफ से रिप्रेजेंट करेंगे, ब है अगर तो बी से रिप्रेजेंट करेंगे, टी है, ट है तो टी से, ड है तो आपको डी से रिप्रेजेंट करना है, एस जो सिंपल सड़क वाला एस होता है ना, ये वाला, ठीक है, स से सड़क, तो ये वाला जो होगा इसको हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और इसको हमेशा phonetic transcription का जो सिंबल होता है वो इस तरीके से दो स्लैश के बीच में लिखा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। म जो है उसको एम से, न जो है उसको एन से, आर को र से, एल, ल को एल से और ह को एच से। तो ये सारे ऐसे symbols हैं जो कि आपको ऑलरेडी पता है, ठीक है, जो हम आजकल जो हमारी जो इंग्लिश यूज़ करते हैं उसमें भी हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे नहीं लिखना है तो हम ऐसे लिखते हैं एन ए एच आई, नहीं, ठीक है, न से हम इसको प्रोनाउंस करते हैं। अब देखो ये कुछ ऐसे हैं जो कुछ महान हस्तियां हैं जो हमें नहीं पता है कि जिस तरीके से लिखी हुई है उस तरीके से ही क्या इनका phonetic transcription होगा, जिस तरीके से देखी जा रही है उस तरीके से ही प्रोनाउंस की जाएगी क्या, इनको देखेंगे, ठीक है। और क्वेश्चंस भी आपके इन्हीं से आते हैं क्योंकि ये तो ईजी एग्जामिनर देके क्या करेगा तो आपको पता ही है। तो देखो यहाँ पे क्या करना है, एक ज का साउंड आता है तो उसके लिए आपका ये सिंबल रहेगा, ठीक है। जब ज का साउंड आता है तो डी थ्री का सिंबल रहेगा। ये मैं आपको अच्छे से याद करवा दूंगी, आप सिर्फ देखते जाएं और बहुत ही पेशेंस के साथ में सुनते जाएं, ठीक है। डी थ्री जो है तो वो ज के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कि जोक हो गया आपका, जॉय है, एज है। तो देखो यहाँ पे जब भी आपको ध्यान रखना है कि जी और जे से आपकी ज की ध्वनि निकलती है। जब भी कोई सेंटेंस में, सेंटेंस नहीं सॉरी वर्ड में जोक, जैसे कि जे से ज बन रहा है, यहाँ पे जॉय से ज बन रहा है, यहाँ पे एज, एज जी से आपका क्या है, ज बन रहा है। तो जब भी जे और जी से आपका ज की ध्वनि निकलती है तो आप डी जेड का इस्तेमाल करेंगे वहां पर phonetic transcription जब आप करेंगे तो, ठीक है। अगर आप ज, अब देखो ये यहाँ पे ज के पास यहाँ पे एक छोटा सा डॉट लगा दिया है तो इसको हम क्या कहते हैं, ज, इसको हम कहते हैं ज, ठीक है। किस तरीके से, ज।
ये है आपका ज, ज फॉर जग, और ये है ज, ज यानी कि जू वाला ज, ठीक है। तो ये दोनों में अंतर है। अब ये ज का आपको कैसे पता चलेगा, क्योंकि हम लोग बहुत गलत प्रोनाउंसिएशन करते हैं। नॉइज़ जो होगा हम उसको नॉइस भी कह देते हैं, नॉइज भी कह देते हैं, है ना। लेकिन जहां आपने प्रोनाउंसिएशन गलत किया वहीं आपका जो ये सिंबल है ये वाला, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। इसलिए आपको ध्यान रखना है। तो इन दोनों में कैसे ध्यान रखोगे कि जेड वाला हमें कहाँ लगाना है, डी थ्री वाला कहाँ लगाना है। जब भी आपकी ज की जो ध्वनि है वो इस तरीके से आए जग, ठीक है, और जी और जे से आपका ज बन रहा हो तो आपको ये वाला डी थ्री इस्तेमाल करना है। और अगर आपका एस और जेड से ज की ध्वनि निकल रही है, एस और जेड से अगर ज बन रहा है तो आपको ये जेड वाला सिंबल इस्तेमाल करना है, ठीक है। जैसे कि नॉइज, नॉइज, तो आपका क्या है ये, यहाँ पे एस से आपकी ज की साउंड आ रही है। यहाँ पे क्या है, प्रेसिडेंट, क्या होगा, प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट, ज, ज के साउंड आ रही है तो आप क्या करेंगे, ये वाला सिंबल इस्तेमाल करेंगे जब इसका phonetic transcription लिखेंगे, ठीक है। फिर आता है जीरो, जीरो, जीरो तो नहीं कह रहे ना, जीरो नहीं कहना, जीरो, जीरो कहते हैं हम लोग। तो इसके लिए भी क्या होगा, जेड से ज की ध्वनि आ रही है तो हम जेड का ये सिंबल लगाएंगे। रोजेस, रोसेस नहीं होता, रोजेज भी नहीं होता है, रोजेस, रोजेस, ज आ रहा है ना, ज, तो इसीलिए यहाँ पे एस को जब हम ज प्रोनाउंस कर रहे हैं तो क्या करेंगे हम, ये वाला सिंबल लगाएंगे यहाँ पर, ये जेड वाला, ठीक है। ये दोनों क्लियर हुआ होगा, जी और जे आने से डी जेड और एस और जे से आपकी ज की जो आपकी ध्वनि आती है तो आपको ये जेड इस्तेमाल करना है, ठीक है। अब आता है य हमारा, य को हम क्या लिखेंगे, य को हम लिखते हैं ऐसे जे, ठीक है। आपने कई बार ये ना इस याद रखने का एक ट्रिक बता रही हूँ, य के लिए जे, आप लोग ऐसे सुनते भी होंगे ना, जे लड़की कैसी है, जे लड़का कैसा है, तो ये लड़की की बजाय जे लड़की बोलते रहते हैं कई बार, है ना, कुछ लोगों के इसमें आता है, आपके साउंड में आता है, तो इससे आप याद रखना य के लिए जे इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, य के लिए जे आता है। जैसे कि ये, ठीक है, जब हम बोलते हैं यस तो हम लोग तो बोलते हैं यस, लेकिन कभी भी आप डिक्शनरी में सर्च करना, आप एक काम करना, जब भी आपको किसी भी वर्ड में कंफ्यूजन हो आप गूगल में जाकर के उसको और उसका मीनिंग ढूंढना। उसमें जब आप मीनिंग ढूंढेंगे तो आपको वहाँ पर उसका साउंड भी कैसे उसको प्रोनाउंसिएशन करना है वो भी पता चलेगा, और उसका phonetic transcription भी साथ में लिखा होता है, पर हम उस पर कभी ध्यान नहीं देते। तो आज से हमेशा ध्यान रखना, जिस भी वर्ड में कंफ्यूजन हो उसको गूगल करना, उसका मीनिंग भी आपको वहाँ मिलेगा, phonetic transcription भी आपको वहाँ मिलेगा, ठीक है, उसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कैसी होगी वो भी मिलेगा, और उसको कैसे आपका साउंड आएगा वो भी मिलेगा, ठीक है। तो इसको जब आप देखेंगे ना तो वहाँ पे बोला जाता है येस, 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 इस तरीके का साउंड आता है। तो यहाँ पर वाई को क्या करेंगे हम, जे से करते हैं प्रोनाउंस, ठीक है।
ईयर, ईयर को हम बोलते हैं ईयर, लेकिन वहाँ पे क्या होता है ईयर, ईयर, इस तरीके से। येलो, जेलो, यहाँ पे वहाँ जब आप देखेंगे गूगल में तो आप sounds को सुनना, जेलो इस तरीके से बोला जाता है, ठीक है। फिर आता है आपका च। च के लिए हमेशा याद रखना ये इस तरीके का साउंड आता है, टी और ये इस तरीके से कुछ एस बना हुआ, ठीक है, टी के साथ में ये एस बना हुआ, ये हम च के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि आपका सी एच, चॉइस, ठीक है, चॉइस, चॉइस, सी एच से च बनता है, तो ये क्या होगा आपका चॉइस। इसके लिए आप phonetic transcription करेंगे। अगर पूछ लिया जाए कि इस वर्ड में सी एच का सिंबल क्या होगा, phonetic transcription क्या होगा, तो क्या होगा ये आपका टी और ये इस तरीके का एस बना हुआ, ठीक है। और C H, child, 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 च, च, ठीक है, च के लिए आप ये वाला इस्तेमाल करेंगे। फिर आता है आपका श। अब ये स नहीं है, ये यहाँ वाला स नहीं है, सड़क वाला नहीं है, ये ये श है, श, ठीक है, शलगम वाला श। इसके लिए आप ये सिंपली याद रखना, श के लिए ये एस वाला सिंबल आएगा, इस तरीके का एस जैसा सिंबल है कुछ कुछ, ये स। जैसे कि ये कब आता है, जब आपका एस एच आता है, ठीक है, जब श आपका एस एच आता है। एक मिनट देना, मैं वीडियो देख लूँ चल रही है कि नहीं चल रही। मैं एक घंटा मतलब ऐसे बकती रहूँगी और वीडियो बंद हो जाती है कई बार, फिलहाल तो चल रही भगवान की दया से, ठीक है। तो क्या है ये श, एस एच का, एस एच से आता है आपका ये साउंड। जैसे कि फिश, फिश नहीं कहते ना हम लोग, फिश नहीं, फिश, फिश, ठीक है। फिर आपकी शर्ट, एस एच, ये वाला यहाँ पे साउंड क्या है, शर्ट। तो इसका अगर आपसे पूछा जाए सिंबल तो क्या होगा, ये वाला होगा, ठीक है। फिर आता है शी, सी नहीं शी, ठीक है, शी बोला जाता है। एस एच का यहाँ पे क्या रहेगा, ये इस श से आता है आपका, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या सिंबल लेंगे, ये वाला लेंगे। फिर आता है आपका द। द के लिए क्या होता है, देखो द इस तरीके से बनता है, तो याद करने का तरीका क्या है, इसका कुछ कुछ उल्टा सा नहीं है ये, इसका कुछ कुछ उल्टा सा है ये, ऐसा सिंबल होता है द के लिए, ऐसे याद रखना, ठीक है। ये द ऐसे बनता है और इसका कुछ कुछ उल्टा सा ऐसा सिंबल होता है द के लिए, ठीक है। ये सिंबल हम द के लिए, द कैसे, जब टी एच को आप द प्रोनाउंसिएशन में लाते हैं, जैसे कि देयर, दिस, दैट, ठीक है। जब भी आप टी एच को, टी एच जहाँ पे लिखा हुआ है उस टी एच को आप द पढ़ते हैं, तब आपको ये वाला यूज करना है। जैसे कि देयर, फादर, फाथर नहीं कहते ना, फादर, ठीक है, फादर। फिर आता है आपका ब्रेथ, ब्रीदिंग, जैसे हम बोलते हैं ना ब्रीदिंग, कुछ लोग कहते हैं ब्रीथिंग, ब्रीथिंग नहीं होता है, ब्रीदिंग। जहां आपने इसको गलत प्रोनाउंस किया वहीं आपका ये जो है ना ये सिंबल गलत हो जाएगा। अगर आपने थ प्रोनाउंस कर दिया इसको तो क्या होगा, ये गलत हो जाएगा। फिर आप ये वाला लगाएंगे तो क्या होगा, this, T H I S, this, यहाँ पे टी एच को द प्रोनाउंस किया जा रहा है तो ये वाला सिंबल हम लगाएंगे यहाँ पे। फिर आता है आपका थीटा, इस थ से थीटा बनता है, तो सीधा सीधा याद रहेगा, थ से थीटा, थ से थीटा। तो थ के लिए थीटा वाला ये सिंबल रहता है आपका। तो ये किस लिए होता है, जब टी एच को, यहाँ हमने टी एच को द बोल रहे थे हम, ठीक है, जब भी हम टी एच को द साउंड आएगा तब हम ये वाला इस्तेमाल करेंगे। और जब टी एच को हम था पढ़ेंगे, जैसे कि टीथ, टीथ, हम टीथ तो नहीं कहते ना, टीथ नहीं, टीथ, ये टी एच को क्या है हमने थ प्रोनाउंस किया, तो अब क्या आएगा हमारा, ये थीटा वाला आएगा, ठीक है। इसका जब हम लिखेंगे जो phonetic transcription है तो हम ये लिखेंगे टी एच की जगह पे। फिर यहाँ पे आता है थिंक, थिंक, दिंक तो नहीं कहते ना, think, T H I N K, think, तो यहाँ पर भी क्या आएगा, ये थीटा वाला सिंबल थ के लिए इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। फिर आता है व, व एक होता है वी से और व एक होता है डब्ल्यू से, ठीक है। तो आप याद रखेंगे वी वाला जब भी व होगा तो ये वोट से, ठीक है, ऑब्जर्व, वी जो होगा ना, वी आपके दो, आपको जो जिस तरीके से हमारे मुंह में जो मूवमेंट होती है ना, लिप्स का खुलना बंद होना, राउंड फेस हो, मतलब राउंड अपना लिप्स का होना, और कहाँ कहाँ पे कौन से ऑर्गन्स जो हमारे अंदर के जो टच करते हैं ना, उससे आपका पता चलता है कहाँ से वी बोला जा रहा है और कहाँ से डब्ल्यू बोला जा रहा है। तो देखो जब भी हम डब्ल्यू को बोलते हैं तो वे, तो हमारा जो मुंह है वो गोल होता है थोड़ा सा, लिप्स जो होते हैं वो राउंड शेप लेते हैं, जैसे कि वे, वेयर, वे, वेयर, ठीक है, राउंड शेप लेते हैं। तो W से जब भी आप प्रोनाउंस करेंगे तो W लिखेंगे व के लिए, और when, when, where, इसमें क्या होता है, मुंह हमारा खुलता है, राउंड शेप नहीं लेता है, ठीक है। When, vote, observe, observe, ठीक है, राउंड शेप नहीं ले रहा ना। वी से हमारी जब व की ध्वनि निकलती है तब हम वी को लेंगे, और W से जब हमारी व की ध्वनि निकलती है, जब हमारे लिप्स राउंड होते हैं तो हम W को लेंगे व की जगह पे, ठीक है। फिर आता है हमारा, ये होता है हमारा अंग, ठीक है, एक होती है अंग, उसके लिए ये वाला सिंबल होता है, कुछ इस तरीके से बनता है। देखिए एन को आधे लंबा सा फैला देना ऐसे करके, तो ये लंबा अंग करके हो गया, ठीक है। आप ऐसे याद रखना, एन को ऐसे लंबा कर दिया तो ये अंग हो गया, ठीक है। ये इसका सिंबल रहता है इस तरीके का, उल्टा जी कह सकते हो, या एन को लंबा कर दो ऐसे अंग, तो आपको याद रहेगा। जैसे कि सिंग, अंग, सिंग, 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 तो अंग की हुआ रही है, ठीक है। इंग्लिश, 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 ठीक है, अंग, ठीक है। फिर आता है ड्रिंक, ड्रिंक, ठीक है। तो ये वाली क्या है आपकी, ये एन जी का जो साउंड आता है ना, जहाँ पे जहाँ पे भी एन जी का साउंड आता है तो आपको यहाँ पे ये वाला सिंबल लेना है, ठीक है। फिर आता है सज, सिज, ये यहाँ पे आपने जेड वाला पढ़ा, जय वाला पढ़ा ना, इसी में एक और जेड आता है इस तरीके का, जब हम सिज पढ़ते हैं, जैसे कि मेजर, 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 ठीक है, सिज आता है जिसमें ज नहीं है और ये वाला ज भी नहीं है, ठीक है, मेजर, मेजर, एक श की साउंड आती है साथ में सिज करके, तो उसमें हम ये वाला सिंबल लेते हैं जो इस तरीके से आपका थ्री कह सकते हो आप इसको, या जेड कह सकते हो, ठीक है, ये सिंबल लेते हैं हम। तो ये आपको कुछ कुछ जो है इनके सिंबल्स आपको याद रखने पड़ेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड्स की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको, तब आपको जा करके ये बहुत अच्छे से प्रैक्टिस में आ जाएंगे, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है।
और सबसे बेस्ट तरीका जो मुझे इसका समझ में आता है, जो भी वर्ड आपको मुश्किल लगता है, जिसका आपको phonetic transcription नहीं समझ में आ रहा है, उसको गूगल करो, उसका मीनिंग भी पता चलेगा, साउंड भी पता चलेगा, phonetic transcription भी पता चलेगा। सबसे अच्छी ट्रिक यही है, ठीक है। फिर हम आ जाते हैं मोनोफ्थोंग्स पे, ठीक है। वॉवल हमने देखा कि बारह होते हैं ये और आठ होते हैं हमारे ग्लाइड्स, ठीक है। तो बारह देख लेते हैं कौन कौन से हैं, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि जब भी हम कोई वर्ड पढ़ते हैं तो उसके अंदर में आ, आ इस तरीके की मात्राएं भी आती हैं ना, तो उनको किस तरीके से हम लगाते हैं, इन वॉवल्स को किस तरीके से यूज़ किया जाता है वो देखेंगे। तो देखो अ जहाँ पे आएगा ना अ, तो उसके लिए हम ये यूज़ करते हैं। यहाँ पे मैंने अब आपके लिए क्या किया है कि सारे जो है वो हाईलाइट कर दिए हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो देखो जहाँ पे अ आता है ना तो उसके लिए ये सिंबल इस्तेमाल किया जाता है। अब आप कहेंगे मैम यहाँ पे भी अ है, तो यहाँ पे उस अ के लिए ये सिंबल इस्तेमाल होगा जो कि बहुत ही रैपिड बोला जाता है, जैसे कि मनी, मनी, कप, लक, ठीक है, मनी, कप, लक। फटाफट से जो बोला जा रहा है, जो रैपिडली अ को प्रोनाउंस किया जा रहा है, वहाँ पे क्या होगा, कप, लक, ठीक है, वहाँ पे क्या होगा, ये आ आएगा आपका, ठीक है। और जब थोड़ा सा टाइम लेते हैं हम ए को बोलने में, थोड़ा लंबा होता है थोड़ा सा, तब हम ये उल्टा ई लगाते हैं अ के लिए, ठीक है। जैसे कि अबाउट, अबाउट, आ बोला हमने पूरा ना, ठीक है। फिर आया हमारा कॉमन, कॉमन। अब देखो आप सोचोगे कॉमन में अ कहाँ आता है, तो देखो ये है कॉमन, तो यहाँ पे अ बोला जाता है, इसमें म प्लस में अ होता है इसमें, ठीक है, कॉमन, कॉमन। तो अ जो है ना वो थोड़ा सा लंबा बोला जा रहा है यहाँ पर, तो ये आपको ध्यान रखना है कि जहाँ पे लंबा होगा वहाँ पे आपको ये, ये वाला सिंबल इस्तेमाल करना है, और जहाँ पे रैपिड उच्चारण हो रहा होगा इसका तो आपको ये वाला इस्तेमाल करना है सिंबल जो है, ठीक है। कॉमन, अलोन, मैं इसके एग्जाम्पल्स आगे भी आपको बताऊंगी, अलोन, ठीक है। फिर आता है आपका आ। आ के लिए क्या होता है, आपको हमेशा याद रखना है, देखो जो छोटा अ हो गया आपका, फिर जो बड़ा आ आता है, बड़ी ई है, बड़ा ऊ है, ठीक है, ओ है, इनके लिए हमेशा ये दो, ये इस तरीके के कुछ इस्तेमाल किए जाते हैं। ये इनको आप क्या कहोगे, ठीक है, ये इस तरीके का लगता है। इसका मतलब ये होता है कि उसका जो है एक लंबा उच्चारण जाएगा, थोड़ा सा टाइम लेगा, ठीक है, उस साउंड को जाने में। तो ये आ जो है ना ये बढ़ा जाता है ए के साथ में, जब ये दो बिंदी लग जाती है इस तरीके की, कुछ ट्रायंगल टाइप्स की उस आ, मतलब साइन होता है ये ए के बाद में, तो ये बढ़ा जाएगा, इसका प्रोनाउंसिएशन बड़ा होगा आ, जैसे कि हम बोलते हैं ना आम, तो ये क्या हो गया ऐसे पार्ट, ठीक है, पार्ट, पार्ट तो नहीं कहना, पार्ट, पार्ट ऐसे नहीं कहते, पार्ट, ठीक है। फिर आता है डार्क, डार्क, ठीक है। फिर आता है फास्ट, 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 ठीक है। तो बढ़ा जाता है आ जब उच्चारण, तो ये ए के साथ में ये बिंदी लगा जाती है। इस बिंदी का मतलब ही ये है कि उच्चारण थोड़ा सा लंबा खींच रहा है, ठीक है। फिर आता है ई, इसमें भी क्या होगा, रैपिडली होता है। ई के लिए, छोटी ई के लिए बड़ा आई और बड़ी ई के लिए छोटा आई, छोटा आई दो बिंदी के साथ में, बिंदी किस लिए, क्योंकि लंबा उच्चारण होगा, ठीक है। अब देखो छोटी ई के लिए बड़ा आई और बड़ी ई के लिए छोटा आई, ये याद रख लेना दोनों, ठीक है। अब देखो जैसे यहाँ क्या होगा, छोटी ई के लिए बड़ा आई कब आएगा, जब बहुत ही रैपिड बोला जाएगा, सिट, ठीक है, sit, fish, lip, sit, fish, lip, ठीक है। फटाफट से जब आई का उच्चारण हो रहा है तो ये वाला बोलेंगे हम, और जब बड़ा जा रहा है जैसे कि आपका रीट, रिट तो नहीं कहते ना, रीट, रीट, ई बड़ी ई आ रही है यहाँ पे, ठीक है। सीट, सीट, ठीक है, सीट कैसे लिखेंगे आप, ये बड़ा ही तो लिखेंगे ना ऐसे, ठीक है, सीट। फिर आता है आपका लिप, ये तो हो गया, ठीक है। ट्री, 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 बड़ा जाएगा ना, ठीक है, तो ये आपका क्या रहेगा, तब आप ये वाला लगाएंगे। फिर आता है आपका ऊ, ऊ के लिए क्या है, ये इस तरीके का यू बना हुआ है, याद रख लेंगे आप, ऊ यू ऊ यू। और बड़े वाले के लिए यू के साथ में ही क्या आ जाएगा आपका, ये ये इस तरीके की दो बिंदी, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि लंबे वाले ऊ के लिए है, ये बड़े वाले ऊ के लिए है, ठीक है। जैसे कि गुड, फुट, ठीक है, गुड, फुट, पुल, तो यहाँ पे क्या है, फटाफट से ऊ को बोला जा रहा है, रैपिड बोला जा रहा है ऊ को। यहाँ क्या है, थोड़ा सा टाइम लगाएगा, रूल, रूल, ठीक है। फिर यहाँ पे लूप, लूप, यानी कि बड़ा ऊ आ रहा है आपका, थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, तो आपको पता ही है, ऊ से ऊँट बोलते हैं, ठीक है, ऊन बोलते हैं, तो हमें पता ही है, हमने स्टार्टिंग में हिंदी में भी पढ़ा होगा कि एक पे थोड़ा सा कम स्ट्रेस जाता है, दूसरे पे थोड़ा ज़्यादा लंबा स्ट्रेस जाता है, ठीक है। ए, ठीक है, ए, ए के लिए हम ई का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि man, bat, head, man, bat, head, ठीक है। फटाफट से जब रैपिड ई इसका होता है, ए का उच्चारण होता है, तो हम ई को इस्तेमाल करते हैं। और जब हम थोड़ा सा लंबा लेते हैं, कैट, कैट, तो ए बोला जा रहा है, बड़ा ए जो होता है ना हमारा एनक वाला ए, ठीक है, ये हम बोलते हैं ना एनक, ये वाला ए आएगा यहाँ पर। इसका सिंबल क्या है, ए का तो सिंपल सिंबल हो गया ई, ठीक है। जैसे आप लोग लिखते भी होंगे ना आजकल, वो जो हम व्हाट्सएप पे मैसेज लिखते हैं तो ए को ऐसे लिख देते हैं हम लोग, ठीक है। और इसका कैसे होगा, ए जो बड़ा होगा उसके अंदर ए के साथ में ई भी होगा, इस तरीके का कुछ सिंबल है इसका ये, ठीक है। ए लिख के और फिर इससे मतलब एकदम गुथा हुआ सा ई है, ठीक है। तो ये कब होगा, कैट, लैंप, एप्पल, जब ए को थोड़ा सा स्ट्रेस दे करके बोल रहे हैं हम, थोड़ा सा लंबा उच्चारण करके बोल रहे हैं, तब ये वाला सिंबल आएगा। फिर आता है हमारा ओ, ओ के लिए क्या होगा, ये सिंबल होगा, कुछ इस तरीके से बना हुआ है आपका ये, ठीक है। उल्टा ए, उल्टा मतलब स्मॉल ए है ये, ठीक है। मेरा बेटा ज़्यादातर बना देता है ऐसे करके, है। तो ये क्या है, उल्टा ए टाइप का होगा ओ के लिए। जैसे कि हॉट, इसमें भी रैपिड होगा, ठीक है। Stop, one, hot, hot, one, one, तो क्या होगा, रैपिड प्रोनाउंसिएशन होगा ओ का, तो उसके लिए हम ये सिंबल यूज़ करेंगे। फिर आता है आपका ओ, ठीक है, ये होता है ओ, ठीक है। यहाँ ये जो लगा हुआ है ना ओ, तो इसके लिए ये सी बना करके और फिर ये वाले, तो इसमें थोड़ा सा लंबा उच्चारण जाता है। जैसे यहाँ पे हॉट फटाफट से किया, यहाँ पे टॉल, टॉल, ठीक है, यहाँ पे ऑल, ऑल, फॉल, फॉल, ठीक है। थोड़ा सा अ करके हमारे जो लिप्स हैं वो राउंड होते हैं यहाँ पे, तो उसके लिए आप ये वाला सिंबल इस्तेमाल करेंगे। फिर आता है एक अर, अर आता है आपका। अर क्या होता है, इसमें आपका ये इस तरीके से थ्री कह सकते हो या जेड का सिंबल कह सकते हो, और बंद करके यहाँ पे ये दो बिंदी का मतलब ही ये है कि थोड़ा सा लंबा जाएगा आपका उच्चारण, जैसे कि वर्ड, तो ये अर है यहाँ पे, ठीक है, वर्ड, वर्ड, ठीक है। यहाँ पे क्या है, गर्ल, अर, गर्ल आता है ना, गर्ल, गर्ल, ठीक है। अर्थ, ई ए आर, इसीलिए मैंने इनको हाईलाइट किया है, अर्थ। नर्स, नर्स, ठीक है, अर। लर्न, लर्न, तो इसका phonetic transcription क्या होगा, देखो एल का तो एल ही आएगा, <clears throat> एल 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 कहाँ है रे, ये रहा, देखो एल का, ठीक है। लर्न जब हम कहते हैं तो एल का ये एल आएगा यहाँ पे, ल का, और यहाँ पे अर का क्या सिंबल रहेगा, ये वाला सिंबल रहेगा एन का, और एन का यहाँ पे एन ही रहेगा, क्योंकि एन का क्या रहता है, एन रहता है। तो ये इसका क्या होगा, phonetic transcription हो जाएगा आपका। इससे आगे हम लोग देखते हैं फिर आपके जो सिंगल, सिंगल तो हो गए ना, ये हो गए आपके फिर डिप्थोंग्स, ठीक है। डिप्थोंग्स को देखेंगे, इसमें आता है आपका आई, इसमें दो वॉवल जो होते हैं वो ग्लाइड करके चलते हैं, जैसे कि आई, जहाँ पे आई बोला जाता है तो वहाँ पे ए और आई दोनों का साउंड आता है, जैसे कि लाइक, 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 तो लाइक, लाइक यानी कि आई का साउंड आ रहा है यहाँ पे, लाइक, ये जो आई है यहाँ पे ये इन ए और आई दोनों को साथ में लेकर के चल रहा है, ठीक है। My, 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 dice, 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 ठीक है। तो आई का साउंड आ रहा है ना, तो हम ए आई ये वाला सिंबल लेकर के चलेंगे, ठीक है। फिर आता है औ, औ के लिए यहाँ पे ई और यू, ठीक है, ई और यू जैसा कुछ ये साउंड, ये है सिंबल, ये लेके चलेंगे। जैसे कि हम कहते हैं गो, गो नहीं गो, गो ऐसे बोला जाता है। ये अगो, अगो नहीं होता, अगाऊ, अगाऊ बोला जाता है इसको, अगाऊ, ठीक है। थ्रो, थ्रो नहीं, थ्रो, थ्रो नहीं होता, थ्रो, ठीक है। तो यहाँ पे आता है आपका ये औ का साउंड आता है। तो दो ये वावल यहाँ पे कौन कौन से होते हैं, ई यू, ये आपका इसका सिंबल रहेगा। फिर आता है ए, ठीक है। ए, ए क्या होता है, ये मुझे इसको देख के वो अक्षय कुमार वाला ए याद आ जाता है, वो जो बोलते हैं हाउसफुल में ए करके जो होता है, ठीक है। तो ये वही वाला ए ही हो गया, ठीक है। जब लंबा बोलते हैं हम, ई और आई इसका वो रहता है, ठीक है। जैसे कि वे, वे, तो ए का साउंड आता है इसमें, से, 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 हे, हे, हे। जब आप इसको ढूंढेंगे ना, आप इसको अगर ढूंढेंगे, गूगल करेंगे आप, तो वहाँ पे अगर आप इसका साउंड सुनेंगे तो बोला जाता है हे, हे, ठीक है, ऐसे बोला जाता है। फिर आता है आओ, आओ के लिए ए और यू इस तरीके का सिंबल रहेगा, जैसे कि आउट, ठीक है। अब इसको हम बोल देते हैं लॉन्ज, लेकिन ये लॉन्ज नहीं होता है, ये होता है लाउंज, लाउंज, ठीक है। आओ का सिंबल आता है यहाँ पे, जो ये ओ होता है ना, ये ओ के लिए नहीं होता है, इसमें दो ग्लाइडिंग वॉवल्स है तो उसको बोला जाता है लाउंज, लाउंज, इसका ट्रांसक्रिप्शन क्या होगा, ये ओ है ना जो, ये एल की जगह पे तो एल ही रहेगा, क्योंकि आपने देखा ल की जगह पे एल आता है, तो यहाँ पे हमने एल लिख दिया। ये ओ जो है ना, ये ओ अपने अंदर में दो ग्लाइडिंग वॉवल्स छुपाए हुए हैं, तो इसका ट्रांसक्रिप्शन हम लिखेंगे ए यू एन का क्या रहेगा, एन ही रहेगा, और जी ई लाउंज, ज, ज का साउंड आ रहा है, वो भी किससे आ रहा है, जी से आ रहा है, तो क्या रहेगा, ये देखो ज का साउंड जब जी से आता है तो डी थ्री या डी जेड कुछ भी कह सकते हो, ये लगाया जाता है। तो ये इसका phonetic transcription होगा। एल, एल के लिए एल हो गया, लाउंज, ठीक है, लाउंज के लिए ए यू एन का एन रहेगा और जी ई की जगह पे डी थ्री, ठीक है, ये रहेगा। नेक्स्ट है आपका ए, ए, ठीक है, ए, ये बोला जाता है ना ए, तो ए कैसे होगा, ई ई, यहाँ पे एक क्या है, सीधा ई है और एक उल्टा ई है, ठीक है। तो ये सीधे वाला बोल रहा है ए सीधा हो जा, ई को बोल रहा है ए सीधा हो जा, ऐसे याद रख लेना मतलब, ठीक है, ऐसे फालतू सी ट्रिक है ये, है ए ई। तो ये क्या है आपका, जैसे कि बोला जाता है वेयर, ठीक है, वेयर, तो ए, ए साउंड आ रहा है ए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, इस डब्ल्यू का डब्ल्यू रहेगा यहाँ पे, व का जो डब्ल्यू आता है वो वाला, और उसके अलावा जो है, क्योंकि यहाँ पे व, व, वो यहाँ पे क्या हो रहा है, डब्ल्यू से प्रोनाउंस हो रहा है ना, देखो वी वाला तो नहीं हो रहा ना, वेयर नहीं बोलते हम लोग, वेयर राउंड हो रहे हैं हमारे लिप्स, यानी कि डब्ल्यू वाला आएगा व के लिए, तो डब्ल्यू लिख दिया हमने व के लिए, और यहाँ पे इस वाले साउंड के लिए जो है ना ये ए, इसके लिए ई और ये उल्टा ई लिखा जाए। नेक्स्ट है आपका ई, ई, इसके लिए आई और ई का साउंड आता है, जैसे कि हियर, हियर, तो ई आया ना इसके अंदर में, हियर, ये देखो ई, ये यहाँ पे ई आया, ठीक है, ई। तो इस ई के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, ये वाला साउंड, जैसे कि ये हियर है तो इसका phonetic transcription क्या होगा, एच का तो एच ही रहेगा, देखो एच का क्या रहता है, ह का एच रहता है, देखो ह के लिए हम क्या करते हैं, एच करते हैं, और ई आर, ईयर, ठीक है, ये ई जो है इसके लिए हम ये करते हैं, और आर जो रहता है वो क्या रहता है, हियर में साइलेंट रहता है, हम बोलते हैं हियर, हियर, आर नहीं बोला जाता, हियर नहीं बोला जाता, हियर, ठीक है, ये बोला जाता है। तो ये आपका phonetic transcription इसका हो जाएगा। ऐसे ही ये वाला हेयर दोनों का सेम रहेगा, हेयर और हियर दोनों का सेम phonetic transcription रहता है। इसमें भी एच की जगह पे एच आएगा, ई आर की जगह पे ये वाला सिंबल आ जाएगा आपका, ठीक है, ये जो ई है वो ये वाला सिंबल आपका आ जाएगा, तो ये इसका phonetic transcription हो जाएगा। वो अब आता है ऊ, ऊ क्या होता है, उसमें आता है आपका यू और ई, ये वाला सिंबल रहता है, ठीक है, जैसे कि टूअर, ठीक है, ऊ का मतलब टूअर, टूअर, जैसे हम बोलते हैं ना टूअर, पुअर, टूअर, पुअर, तो यहाँ पे ये ऊ आया है, ठीक है। ऊ का क्या ट्रांसक्रिप्शन, जैसे कि देखो यहाँ पे टी का तो टी रहेगा, यहाँ पे ओ यू, ओ यू की जगह पे ये जो ऊ का साउंड आ रहा है, ये दो वावल, वहाँ पे आप ये वाला लिखेंगे, ठीक है, तो यू और ई लिख देंगे इस तरीके से, ये इसका phonetic transcription हो जाएगा।
पुअर, पुअर की जगह पे पी तो आएगा ही आएगा, पी का साउंड तो देखो पी रहता है। उसके अलावा ये ऊ जो है, डबल ऊ जो है, ये ऊ प्रोनाउंस कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी जगह पे हम ये लिख देंगे और आर आपका इसमें बोला नहीं जाता, पुअर बोला जाता है, पुअर, पुअर नहीं, पुअर हम बोलते हैं पुअर, लेकिन इसका जो एग्जैक्टली जो साउंड होता है वो होता है पुअर, पुअर, ठीक है, इस तरीके से बोला जाता है। अब ये है आई, ऑय, एक्चुअल में आई नहीं ऑय, ठीक है। ऑय के लिए ये सी और आई, ये दो symbols होते हैं आपके ऑय। जैसे कि चॉइस, चॉइस, सॉइल, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ग्लाइडिंग वॉवल्स के एग्जांपल में, ऑयल, ऑयल, सॉइल, ऑय आता है ना ऑय, तो ये ऑय, तो इसके अंदर क्या होगा, देखो सी एच के लिए ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। सी एच के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, तो देखो च कहाँ पे, ये देखो सी एच के लिए हम ये टी और इस तरीके का एस बना हुआ इस्तेमाल करते हैं। तो देखो सी एच के लिए हमने टी और एस लिख दिया यहाँ पे। उसके बाद ये ऑय आया, ऑय, इस ऑय के लिए हमने ये वाला सिंबल ले लिया, ये वाला, ठीक है। ऑय के लिए हमने क्या लिया, सी और आई ले लिया, और फिर यहाँ पे चॉइस, चॉइस, स आ रहा ना, चॉइस तो नहीं आ रहा, नहीं श नहीं आ रहा है, स आ रहा है यहाँ पे, तो ये स की जगह पे हमने क्या ले लिया, ये वाला सिंबल ले लिया। तो ये इसका phonetic transcription हो गया। सी एच के लिए हमने वो वाला ले लिया, ये वाला टी और ये, उसके बाद में ऑय के लिए ये वाला और स के लिए ये वाला, ठीक है। तो ये आपका था phonetic transcription जो होती है, जो आपके phonetic sounds होते हैं और उनके किस तरीके के symbols होते हैं, ठीक है। इस वीडियो को आप आराम से देखना, पॉज करके देखना, एक दो बार देखना, रिपीट करके देखना, और उसके बाद में जो ट्रिक मैंने आपको बताई है, जिस भी वर्ड में आपको कन्फ्यूजन हो उसको आप गूगल करके देखना, उसका साउंड वहाँ से पता करना, उसका ट्रांसक्रिप्शन वहाँ से पता करना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आने लग जाएगा। जब 20, 25, 50 वर्ड्स की आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो फिर आपको ये टॉपिक बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगा और बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है ये टॉपिक, ठीक है। अगर हमने शुरू से ए बी सी डी के साथ ही सीखा होता तो आज हमारे टिप्स पे होता ही है, ठीक है। पर कोई बात नहीं, आज सीख लेंगे, कोई सीखने की उम्र थोड़ी ना होती है, है ना। तो ये मेरी तरफ से एक कोशिश थी छोटी सी कि ये टॉपिक आपको बहुत ही ईजी लैंग्वेज में समझ में आ सके। अगर समझ में आया है आपको तो खुद देख करके मत बैठिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, ठीक है। अगर वीडियो पसंद आया है तो शेयर करना, लाइक करना है वीडियो को, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन है या कोई और टॉपिक जो आप मुझसे चाहते हैं, क्योंकि मैं सिर्फ इसकी जो pedagogy है वो करवाने वाली थी, बट आप में से ही किसी स्टूडेंट की रिक्वेस्ट थी कि sounds को बताया जाए, तो आज मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आई हूँ, ठीक है। तो इसीलिए इसी के साथ में आज इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम लोग। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.